नमस्कार बच्चों, मैं डॉक्टर Sonlata Bargotya आपकी आज की क्लास में स्वागत करती हूँ और आज हम पढ़ रहे हैं Fusion Nomenclature System। बच्चों, इसलिए इससे पहले वाली जो क्लास थी उसमें हमने हैंस विडमैन नॉमेनक्लेचर सिस्टम पढ़ा था, जो कि एक सिस्टमैटिक नॉमेनक्लेचर सिस्टम है। आज हम बात करेंगे Fusion Nomenclature System की। ये B.Sc third year का टॉपिक है, लेकिन B.Sc third sem में भी इसकी डिटेल स्टडी है। तो हम, अ, हम एमएससी और बीएससी के, अ, कंपैरेटिव स्टडी से हम इसको डिटेल में स्टडी कर रहे हैं। तो बच्चों, आज हम स्टार्ट करते हैं Fusion Nomenclature System। इसमें जैसा कि नेम सजेस्ट कर रहा है, हम एक फ्यूजन की बात कर रहे हैं। अब फ्यूजन किस चीज़ का है कि हम जो सिस्टमैटिक नेम्स पढ़ रहे हैं हेट्रोसाइकल्स के, ये जो सिस्टमैटिक जो हेट्रोसाइकल्स हैं, अगर वो दो फ्यूज़ हो जाएं, दो रिंग्स जो स-, अ, दो या ज़्यादा रिंग्स अगर कंपोनेंट्स जो हैं अगर वो आपस में फ्यूज़ हो जाएं तो हम किस तरह से नॉमेनक्लेचर करेंगे उनका, ये आज हमें स्टडी करना है। तो जो सिस्टमेटिक, अ, जो हम पढ़ते हैं रिंग्स के बारे में, तो उसमें क्या है, हम नॉन क्यूमुलेटिव डबल बॉन्ड्स की स्टडी कर रहे होते हैं। तो हमें ये पता करना होता है कि कौन से स्ट्रक्चरल यूनिट को हमें मेन स्ट्रक्चरल यूनिट मानना है और कौन से स्ट्रक्चरल यूनिट को हमें सेकेंडरी स्ट्रक्चरल यूनिट मानना है। इसके बारे में जो है वो डिटेल Fusion Nomenclature के अंदर हम स्टडी करते हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चों, इसके हम कुछ रूल्स स्टडी करते हैं। रूल्स में सबसे पहले हमारे पास है कि अगर हमारे पास कोई हेट्रोसाइकिल है तो उसको हमें डाइसेक्ट करना है दो कंपोनेंट्स में। हमें उसको डाइसेक्ट करना है दो कंपोनेंट्स में। तो एक कंपोनेंट को हम मानेंगे बेस कंपोनेंट और एक कंपोनेंट को मानेंगे हम अटैच कंपोनेंट। फिर से मैं रिपीट करती हूँ कि अगर हमारे पास कोई भी फ्यूज्ड हेट्रोसाइक्लिक सिस्टम है, फ्यूज्ड हेट्रोसाइक्लिक सिस्टम की बात करेंगे यहाँ पे, फ्यूज्ड हेट्रोसाइक्लिक सिस्टम है तो उसमें एक कंपोनेंट को हम मानेंगे बेस कंपोनेंट और एक कंपोनेंट को मानेंगे हम अटैच कंपोनेंट। जैसे मैं कुछ एग्जांपल्स बताती हूँ आपको कि मान लीजिए हमारे पास, हमारे पास ये फर्स्ट हेट्रोसाइकिल है, तो इसमें देखिए एक अगर मैं इस कंपोनेंट को दो भागों में बांट दूं तो एक हमारे पास बेंजीन है और एक हमारे पास नाइट्रोजन एंड सल्फर का यानी थायाजोल का कंपोनेंट है। तो हमें इसको दो कंपोनेंट में तोड़ना है, एक कंपोनेंट ये और सेकंड कंपोनेंट ये। इसी तरह से हम दूसरा हेट्रोसाइकिल ले रहे हैं, हमारे पास सेम है कि हमारे पास एक बेंजीन का कंपोनेंट है और एक नाइट्रोजन वाला जो कंपोनेंट है उसको इमिडाजोल कहते हैं। तो ये हम दो कंपोनेंट से मिल मिल के बना सकते हैं, एक तो बेंजीन कंपोनेंट और एक इमिडाजोल कंपोनेंट। ये हमारा फर्स्ट रूल है कि हमें किसी भी हेट्रोसाइकिल को दो कंपोनेंट में तोड़ना है। सेकंड रूल ये कहता है बच्चों कि अगर हमारे पास जो कंपोनेंट्स हैं उनको हम या तो ट्राइबल नेम से बुलाएँ या फिर हम उनका सिस्टमेटिक नॉमेनक्लेचर कर दें, या तो हम उनको रिकॉग्नाइज जो ट्राइबल नेम्स हैं उनके उनको कॉमन नेम से ही उनका जो नेमिंग है वो कर दें, या फिर हम कोई सिस्टमेटिक नेमिंग भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इस लेक्चर के, के साथ हम एक पीडीएफ भी शेयर करेंगे जो एक कॉमन ने कॉमन या ट्राइबल नेम्स की पीडीएफ होगी, जिससे आपको हेल्प हो जाएगी कि कौन से कंपोनेंट का क्या ट्राइबल नेम होता है। थर्ड जो रूल ये कहता है बच्चों कि base component should be a heterocycle system. मतलब अगर आप बेस कंपोनेंट को जो भी ले रहे हैं वो एक हेट्रोसाइकिल सिस्टम होना चाहिए और उसमें ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस जो हमारी टेबल नंबर वन हमने डिस्कस की थी हैंड्स विडमैन नॉमेनक्लेचर में, वो हमें फॉलो करनी है। तो इससे क्या है, आपको और एग्जाम्पल से ये रूल्स, तीनों रूल्स जो हैं और क्लियर हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम स्टडी करते हैं कि हम सिलेक्शन ऑफ बेस कंपोनेंट कैसे करेंगे। हमारे पास जो फर्स्ट रूल है कि हमें बेस कंपोनेंट का सिलेक्शन कैसे करना है। कोई भी अगर हमारे पास जैसे कोई भी हेट्रोसाइकिल है तो इसमें किसको हम बेस कंपोनेंट मानेंगे और किसको अटैच कंपोनेंट मानेंगे। तो देखिए इसमें दो हेट्रोसाइकिल्स है, जिसमें एक में तो नाइट्रोजन हेट्रो एटम है और एक में सल्फर हेट्रो एटम है। तो फर्स्ट रूल ये कहता है कि नाइट्रोजन वाला जो कंपोनेंट है उसको आपको बेस कंपोनेंट मानना है। ठीक है बच्चों, फर्स्ट रूल ये कहता है कि नाइट्रोजन कैरिंग जो बे कंपोनेंट मतलब जो हेट्रोसाइकिल का पार्ट है, रिंग है, वो आपको बेस कंपोनेंट माननी है। जैसे इसमें ये बेंजीन वाली पायरिडीन वाली रिंग और इसमें जो है ये वाली रिंग आपकी पायरोल वाली जो रिंग है वो बेस कंपोनेंट मानी जाएगी। नेक्स्ट रूल ये कहता है कि मान लीजिए आपके पास नाइट्रोजन नहीं है, उसके अलावा दूसरी रिंग्स रिंग है जिसमें दूसरा हेट्रो एटम है, दूसरी रिंग्स हैं जिसमें दूसरे हेट्रो हेट्रो एटम है और नाइट्रोजन हमारे पास नहीं है किसी रिंग में, तो जो रिंग कैरिंग जो हेट्रो एटम है उसको बेस कंपोनेंट माना जाएगा। जैसे हमारे पास फर्स्ट जो हेट्रोसाइकिल है उसमें बेंजीन है एंड फुरान है, तो यहाँ पे बेस कंपोनेंट जो है वो फुरान को माना जाएगा। उसी तरह से जो नेक्स्ट हेट्रोसाइकिल है उसमें बेंजीन है एंड थायोफीन है, तो जो थायोफीन वाला जो बेस कंपोनेंट है उसको माना जाएगा। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं हम कि अगर हमारे पास ऐसा ऐसा हेट्रोसाइकिल है जिसमें बहुत सारे बाइसाइक्लिक कंडेंस्ड रिंग सिस्टम है हमारे पास, मतलब पॉलीसाइक्लिक सिस्टम है हमारे पास, तो हम मैक्सिमम नंबर ऑफ रिंग्स को लेके हमारे पास जो ट्राइबल जो नेम अवेलेबल है उसको हम लेंगे और फिर दूसरे वाला जो कंपोनेंट है उसको अटैच कंपोनेंट मानेंगे। जैसे कि हमारे पास यहाँ पे हमारे पास देखिए यहाँ पे क्विनोलिन सिस्टम प्रेजेंट है, ठीक है, तो हम यहाँ पे बेस कंपोनेंट क्विनोलिन को मानेंगे। ठीक है बच्चों, तो हमें मैक्सिमम जो रिंग है, greatest number of ring component है, उसको बेस कंपोनेंट मानना है। यहाँ पे जो मैक्सिमम नंबर ऑफ रिंग वाला जो कंपोनेंट है वो हमारे पास क्विनोलिन है। आगे नेक्स्ट जो हमारे पास रूल है वो कहता है कि अगर हमारे पास दो रिंग्स हैं जो अनइक्वल साइज़ की है तो बेस कंपोनेंट किसे माने। तो हम देखेंगे कि जो रिंग जो लार्जेस्ट नंबर, लार्जेस्ट या मैक्सिमम साइज़ की जो रिंग होगी उसको हम बेस कंपोनेंट मानेंगे। जैसे यहाँ पे थायोफीन है और थाइपीन है, सेवन मेंबर्ड रिंग है एंड फाइव मेंबर्ड रिंग है, तो हमें सेवन मेंबर्ड रिंग को बेस कंपोनेंट मानना है। जैसे यहाँ पे हमारे पास पायरान है और यहाँ पे हमारे पास फुरान है, तो हमें पायरान को बेस कंपोनेंट मानना है क्योंकि ये सिक्स कंपोनेंट सिक्स कंपोनेंट वाला रिंग है और ये फाइव कंपोनेंट वाली रिंग है। आगे का रूल ये कहता है कि अगर हमारे पास दोनों सेम नंबर ऑफ रिंग हो और सेम नंबर ऑफ रिंग हो तो हम किसे बेस कंपोनेंट मानेंगे। अगर हमारे पास different number of hetero atoms हो और सेम नंबर ऑफ रिंग्स हो तो हम किसे जो है बेस कंपोनेंट मानेंगे। तो हमें यहाँ पे देखिए कि हमारे पास दोनों दो फाइव मेंबर्ड रिंग है, लेकिन हमारे पास एक में हेट्रो एटम वेराइटी हमारे पास हेट्रो एटम की ज़्यादा है, तो हमें ऐसे हेट्रो रिंग सिस्टम को बेस कंपोनेंट मानना है जहाँ पे हमारे पास variety of hetero atom present हो। तो यहाँ पे हमारे पास नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन है, वाइल यहाँ पे हमारे पास ओनली नाइट्रोजन है, इसलिए हम ऑक्साजोल यानी इस वाले को बेस कंपोनेंट मान रहे हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चों, अगर हमारे पास दोनों बेस कंपोनेंट हो और हमारे पास डिफरेंट हेट्रो एटम हो तो किसको हम बेस कंपोनेंट मानेंगे। हमारे पास दोनों हमारे पास दोनों same number of same number of hetero atom है, लेकिन वैरायटी इसमें ज़्यादा है। जैसे कि पहला के रूल रिपीट किया था मैंने इससे पहले वाला, तो यहाँ पे वैरायटी वाला जो रिंग सिस्टम है उसको हमें जो है बेस कंपोनेंट मानना होगा। अगर हमारे पास दोनों रिंग साइज भी सेम है और दोनों उसमें जो है वैरायटी भी है दोनों रिंग्स में, जैसे कि हमारे पास दोनों फाइव मेंबर्ड रिंग है और जो देखते हैं कि हर रिंग में दोनों अलग-अलग जो है हेट्रो एटम है, तो हमें जो टेबल नंबर वन थी, टेबल नंबर वन जहाँ पे अपन ने ऑर्डर देखा था प्रेफरेंस ऑर्डर, उस वाले हेट्रो एटम को हमें बेस कंपोनेंट मानना होगा। जैसे कि यहाँ पे हमारे पास दोनों हेट्रो एटम नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, यहाँ पे नाइट्रोजन है, सल्फर है, तो हम चूज़ करेंगे कि सल नाइट्रोजन तो कॉमन है यहाँ पे, लेकिन सल्फर और ऑक्सीजन में जो प्रायोरिटी है वो ऑक्सीजन को दी जाती है, इसलिए जो बेस कंपोनेंट है वो हम ऑक्साजोल को मान रहे हैं। नेक्स्ट इसी तरह से अगर हम देखें कि हमारे पास दो रिंग सिस्टम है, दोनों में अलग-अलग हेट्रो एटम प्रेजेंट है, तो हम ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी देंगे क्योंकि नाइट्रोजन तो दोनों में कॉमन है, तो इसलिए हम सल्फर और सेलेनियम में से हम जानते हैं सल्फर को जो है प्रेफरेंस मिलती है, इसलिए हमें थायाजोल को बेस्ट कंपोनेंट मानना होगा। आगे अगर हम देखें कि अगर हमारे पास सेम नंबर ऑफ रिंग हो, सेम ही number kind of hetero atom हो, तो हम किसे जो है बेस कंपोनेंट मानेंगे। तो हम ये देखते हैं बच्चों इसमें कि हमारे पास जो लोएस्ट नंबर ऑफ लोकेंट का जो हेट्रो एटम है उसे हमें प्रेफरेंस देनी होगी। जैसे अगर हम देखें यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर हम नेमिंग नंबरिंग जो करें, हमारे पास वन और टू पे दोनों हेट्रो एटम प्रेजेंट है और सेकंड जो रिंग सिस्टम है उसमें one two three and four पे जो है, यहाँ पे वन फोर पे जो है हेट्रो एटम है और यहाँ पे वन टू पे हेट्रो एटम है, तो हमें जो बेस कंपोनेंट है वो पायरिडाइजीन को मानना होगा। इसी तरह से अगर हम सेकंड एग्जांपल लें तो दोनों ही हमारे पास फाइव मेंबर्ड रिंग है, एक में one two and three position पे हेट्रो एटम है और एक पे वन और टू पे हेट्रो एटम है, इसलिए हमें पायराजोल को जो है बेस कंपोनेंट मानना होगा। आगे पढ़ते हैं बच्चों कि अगर हम अब सेकंड कंपोनेंट यानी हम अब अटैच कंपोनेंट की बात कर रहे हैं। अब हमारे पास ये है कि अगर अटैच कंपोनेंट जो सेकंड कंपोनेंट है उसका हम नेमिंग कैसे करेंगे। हमने अभी तक जो है बेस कंपोनेंट की बात की थी, किसी हेट्रोसाइकिल को दो टुकड़े में तोड़ के बेस कंपोनेंट की नेमिंग कैसे करें करेंगे इसकी बात की थी। अब हम बात कर रहे हैं सेकंड वाले पार्ट की, यानी अटैच कंपोनेंट की हम कैसे नेमिंग करेंगे उसकी बात करेंगे। तो अटैच कंपोनेंट किसी भी नाम में एक प्रीफिक्स की तरह यूज़ होगा, मतलब आगे हम उसको जोड़ेंगे और उसका जो प्रीफिक्स का जो ई है, लास्ट का जो ई है, उसको ड्रॉप करके हमें ओ को, ओ का प्रयोग करना होगा। जैसे कि किसी भी अगर अटैच कंपोनेंट में हमारे पास पायराजीन है तो पायराजीन का ई हटा के हमें पायराजीनो लिखना है, पायराजोल का ई हटा के पायराजोलो लिखना है और थायोजोल का ई हटा के थायोजोलो लिखना है। इसी तरह से हम आगे भी देख सकते हैं कि पायरिडीन का जो प्रीफिक्स है पायरिडो, क्विनोलिन का क्विनो, आइसोक्विनोलिन का आइसोक्विनो, इसी तरह फुरान का फुरो, थायोफीन का थाइनो और एमिडाजोल का एमिडाजो यूज़ करेंगे। अब बेस कंपोनेंट और अटैच, जो बेस कंपोनेंट की जो फ्यूजन है वो बॉन्ड अगर हमारे पास वन टू बॉन्ड से फ्यूजन है तो उस फेस को ए देंगे, बॉन्ड टू थ्री से फ्यूजन है तो उसको बी देंगे और थ्री फोर से फ्यूजन है तो सी देंगे एंड सो ऑन। और अटैच कंपोनेंट की जो फेस है उसको नॉर्मल हम वन टू थ्री फोर से नंबरिंग करेंगे, यानी बेस कंपोनेंट के लिए हमें A B C D use करना है और अटैच कंपोनेंट के लिए हमें one two three four use करना है। तो ये हम और भी आगे एग्जाम्पल से मैं आपको समझाऊंगी। जैसे कि आ, हमारे पास हमारे पास ये हेट्रोसाइकिल सिस्टम है, तो इसमें हमारे पास देखिए फुरान जो है, फुरान हम देखते हैं कि हमारे पास बेस कंपोनेंट है और थाइफीन जो है हमारे पास अटैच कंपोनेंट है। तो थायोफीन का जो हमने पढ़ा था कि थाइफीनो, थाइफीन को हम थाइनो यूज़ करेंगे तो ये प्रीफिक्स हो जाएगा थाइनो, और फुरान जो हमारा है बेस कंपोनेंट है तो एज it is हमारे पास ये है। अब हमें इनका फ्यूजन जो है ब्रैकेट में शो करना है कि थाइनो जो है, थाइनो एक अटैच कंपोनेंट है, इसलिए ये कौन से फेस से फ्यूज़ कर रहा है। जैसे अगर हम इसकी नंबरिंग दें तो वन टू और थ्री, यानी थायोफिन का टू थ्री बॉन्ड फ्यूज्ड है। और जैसे कि हम देख सकते हैं यहाँ पे टू थ्री वाला बॉन्ड इससे फ्यूज़ हुआ है। और आगे हम बात करें फुरान की, तो फुरान का जो है हेट्रो एटम वाला फेस ए है और नेक्स्ट फेस जो है वो बी है, जैसा ये इसमें हमने शो किया है। तो थायोफुरान जो है वो बी के साथ फ्यूज़ हुआ है, तो हम इसे ब्रैकेट में शो करेंगे कि टू थ्री एंड बी के जो वहाँ से है फेस से है उसका फ्यूजन हो रहा है। इसी तरह आगे के जो है हम एग्जाम्पल ले सकते हैं बच्चों। देखिए कि हमारे पास एक बेंजीन का सिस्टम है यहाँ पे और एक फुरान का सिस्टम है। तो फुरान एज इट इज़ जो है हमने बेस कंपोनेंट लिखा, लिख दिया है। बेंजीन की जगह हम बेंजो यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमारा अटैच कंपोनेंट है। और बेन जो फुरान है वो कौन से फेस से फ्यूज़ हो रहा है, वो बी, वो बी से फ्यूज़ हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे हम देख सकते हैं ये ए फेस है एंड ये बी फेस है। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से हम इनकी जो है नॉमेनक्लेचर कर सकते हैं। आगे का एग्जाम्पल अगर मैं डिस्कस करूँ तो इसमें हम देखते हैं कि अगर हमारे पास बेंजीन टाइप का रिंग सिस्टम है तो और उसमें हाइड्रोजन सैचुरेटेड हाइड्रोजन प्रेजेंट है, तो हमें ये प्लेस दिखानी होगी कि जो सैचुरेटेड हाइड्रोजन है वो कौन सी स्पेस पे है। तो उसको आगे हम फोर्थ पे है अगर वो, तो हम फोर एच लिख के उसको एज इट इज़ नंबरिंग कर सकते हैं। जैसा कि ये वाले एग्जाम्पल भी, भी मैं शो कर सकती हूँ कि यहाँ पे जो है वो फोर्थ पोजीशन पे सैचुरेटेड कार्बन पे हाइड्रोजन है, तो यहाँ पे फोर्थ पोजीशन पे कैपिटल एच लिख के हमने शो किया हुआ है। अगर हमारे पास नेक्स्ट रूल कहता है कि अगर हमारे पास one four di heteromonocyclic ring system है जिसमें वन फोर हमारे पास वन फोर पोजीशन पे हमारे पास डिफरेंट हेट्रो एटम है। जैसे कि हम कहते हैं कि टू बेंजीन रिंग हमारे पास ऑर्थोफ्यूज्ड हैं, दो बेंजीन रिंग हमारे पास ऑर्थो फ्यूज्ड हैं और one four di hetero monocyclic ring में टू डिफरेंट हेट्रो एटम्स हैं, तो उनको हम फिनो फिनो जो है वो प्रीफिक्स लगा के हम उनको नेमिंग करते हैं। जैसे कि हमारे पास यहाँ पे दो ऑर्थोफ्यूज्ड जो है रिंग, बेंजीन रिंग है और एक मोनोसाइक्लिक रिंग है जिसमें हमारे पास वन एंड फोर पोजीशन पे, वन पोजीशन पे एंड फोर पोजीशन पे टू डिफरेंट हेट्रो एटम्स है। यहाँ पे भी दो बेंजीन रिंग है और वन फोर पे मोनोसाइक्लिक रिंग पे दो डिफरेंट हेट्रो एटम्स हैं। तो ऐसे नेमिंग को हम फिनो जो है प्रीफिक्स लगा के लिखते हैं, जैसे फिनो ऑक्साजीन, फिनो फिनोथायाजीन, इस तरह से जो है फिनो फिनो ऑक्साथाइन, इस तरह से यहाँ पे फिनो का प्रयोग किया जाएगा। और अगर हमारे पास ऐसा हेट्रोसाइकिल है जहाँ पे सेम सेम अगर कोई रिंग है, वहाँ पे हमने different use different heteroatom use किया था, यहाँ पे हम सेम हेट्रोएटम यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम एंथ्रीन यूज़ करेंगे। और जो लास्ट का जो जो लास्ट का वॉवल ए आता है उसको ड्रॉप कर देंगे। तो बच्चों ये हमने पढ़ा था आज फ्यूजन हेट्रोसाइक्लिक सिस्टम्स के बारे में। तो इनकी आप और भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और ट्राइबल जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है ट्राइबल नॉमेनक्लेचर, तो उसकी हम पीडीएफ एक अवेलेबल करवाएँगे, जिससे आपको क्या है कॉमन नेम याद करने में आसानी होगी और इन फ्यूजन नॉमेनक्लेचर सिस्टम में जो कॉमन नेम्स यूज़ हुए हैं उनको यूज़ करने में आसानी होगी। तो आगे हम बढ़ेंगे अब हमारे नेक्स्ट लेक्चर में जो होगा रिप्लेसमेंट नॉमेनक्लेचर पे बेस्ड। Thank you.